हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू बैक एक बार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल जीके C9 गुरूप पर आज की इस वीडियो में हम HPSHC यानी हमिरपुर बोड का प्रिविसर पेपर कवर करेंगे और आज हम जो भी क्वेशन के अंसर करेंगे HPSHC की ओफिशल आंसर की के कोडिंग और दोस्तों अगर आपको किसी भी क्वेशन में डोट होगा तो कमेंट करके जुरूब बताना और ये कलास हिमाचर प्रदेश की सभी अपकमिंग प्रिक्षों के लिए पोड़न्ट रहेगी तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को 34 कोशन से इसमें ये पूशग गया कि 1909 में तीरदान जी के कछेतर में किसने पशुरां पुर्सकार प्राप्त किया तो किसने पुर्शुरां पुर्सकार प्राप्त किया था तो इसका जो रैट एंसर होगा शकल जंग दोरजी ऑप्षन ए लहोर शडियंतर केस में शामिल होने के कारण निमन मैंसे किसे करांतिकारी को 6 वर्ष 1924 तक के लिए कारवास हुआ था तो ये हुआ था जेपी बग्गी आउप्षन बी शूलनी मंदर हिमाचल पदेश के किस स्तान पर स्थित है तो दोस्तों बात करते हैं शूलनी मंदर की तो ये मंदर हमें देखने को मिलता है सोलन में नाहन तो नाहन ये पढ़ता है स्रिमौर में तो स्रिमौर में जो भी मंदर हैं उनकी भी बात कर लेते हैं जैसे गायतरी मंदर हो गया जगतनात मंदर हो गया बालासंदरी मंदर जिसे हम कहते हैं तिलोगपूर मंदर, शिरुगुल देवता मंदर तो ये सभी मंदर स्रिमौर जिले में पढ़ते हैं मनाली मनाली जो कुलू में पढ़ता है तो मनाली में जैसे हडिमबा देवी मंदर है जिसे हम डूंगरी मंदर भी कहते हैं और इस मंदर को पंदरा सो तुरुजा इस भी में राजा बादुर सिंग ने बनवाया था जमलू मंदर है, मलाना में कुल्लू में पढ़ता है रगुनात मंदर कुल्लू में, बिजली महादे मंदर हो गया कार्तिके मंदर हो गया, अरजुन गुफा, यह सभी कुलू जिले में पढ़ते हैं चम्बा तो चम्बा में जैसे शक्ति देवी मंदर है शत्राडिस्तान पर लक्षना देवी मंदर जो की बर्मोर में पड़ता है और इस मंदर को राजा मेरु बर्मोर ने बनवाया था मनिमेश मंदर इस मंदर को भी राजा मेरु बर्मोर ने बनवाया था गनेश मंदर तो यह मंदर पढ़ता है बर्मौर में नर्सिंग मंदर बर्मौर में पढ़ता है हरीराय मंदर चंबा में पढ़ता है इस मंदर को लक्षम बर्मौर ने बनवाया था लश्मी नरायन मंदर तो ये मंदर चमबा जिले में पढ़ता है इस मंदर को साइल बन्वर्ण ने बनवाया था 84 मंदर तो ये मंदर भी चमबा जिले में पढ़ता है तो चलिए अगले कुशन पार 37 पार इसमें ये पूशा गया कि हालदा फेस्टिवल हीमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाय जाता है तो बात करते हैं हालदा फेस्टिवल की तो ये फेस्टिवल हमें देखने को मिलता है लहौल स्पिती में लहौल स्पिती में लदर चा मेला भी मनाय जाता है जो कि काजस्तान पर लगता है लोसर उसर भी मनाया जाता है और दोस्तो जो लोसर उस्तव है ये किनोर जिले में भी मनाया जाता है उन्ना उन्नम जैसे पिपलु मेला मनाया जाता है पिपलुस्तान पर चिंतपुनी मेला बाबा बडवासिंग मेला जो कि मैडिस्तान पर लगता हूं नम है बात करते हैं हमीरपुर की तो हमीरपुर में जैसे होली मेला मनाया जाता है सुजानपुर में लगता है ये मेला द्यूरसिद मेला हमीरुसव गसोता मेला तो ये सबी मेले हमीरपुर जेले मैं मनाया जाते हैं बिलासपुर, तो बिलासपुर में जैसे नलवाडी मेला मनाया जाता है, नैनादेवी मेला, मरकंडा मेला, गुगगा मेला, चलिए अगले क्वेशन पर, क्वेशन नमबार 38, इसमें ये पूशा गया कि कार्थी, हिमाचल पदेश के किस जिले का लोकन रित्ते हैं, तो बात करते हैं कार्थी की, तो इसका जो रेट अंसर होगा कुल्लू, कुल्लू के जैसे डिली भी हैं, रोजका भी, शिम्बला, तो शिम्बला का लोकन रित्तिव, जैसे गी हो गया, माला, बूरा, सिंग हो गया, ठोड़ा हो गया, शोहरा, तो ये सभी लोकन रित्तिव शिम्बला जिले के हैं, सिर्मोर, तो सिर्मोर के जैसे बिड़सु हो गया, गी हो गया, नाटी, रासा, जूरी, बुड़ा Q39 इसमें ये पूशा गया कि राज्य संग्राल्य, स्टेड म्यूजियम, हिमाचर पदेश के किस तान पर स्तित हैं? तो ये हमें देखने को मिलता हैं शिमला में, आप्शन ए Q40 इसमें ये पूशा गया कि लज्जो पुस्तक किस के दोरा लिखी गई हैं? तो ये लिखी गई हैं शांता कमार के दोरा और शांता कमार ने कुछ और भी पुस्तकें लिखी हैं जैसे दर्ती हैं बलिदान की, पहाड बगानी नहीं होंगे, हिमाले पर लार्शाया बात करते हैं रन्जोर सिंग की तो इनों होने पुस्तके लिखी हैं तारीय के रियासित, स्रीमः भिक्रम कायसत इन्होंने पुस्तिक लिखी हैं हिष्ट्यो मंडी राहूल संक्रियतन तो इन्होंने पुस्तिक लिखी हैं किन्नरदश और दोस्तों इन्होंने एक और पुस्तिक लिखी हैं कमेंट करके बताना राहूल संक्रियतन के बारे में Q41 इसमें ये पूशा गयां कि निमिन मैसे किसे बाइसरिग्गल लोज के नाम से जाना जाता है तो ये जाना जाता है Indian Institute of Advanced Study, Option C Q42 कशांग 2 पान बिजली प्रियोजना हिमाचर पदेश के किस जिले में पढ़ती है तुंडा बन्ने जी ब्यारन हिमाचर पदेश के किस जिले में स्थित है तो बात करते हैं तुंडा बन्ने जी ब्यारन की तो ये हमें देखने को मिलता है चंबा मै चंबा मैं जैसे तुंडा बन्ने जी ब्यारन भी है कुगती बन्ने जी ब्यारन, काला टोख जियार, सेचु तुआन आला, गांगुल स्याल बेही तो ये सभी बन्ने जी ब्यारन हमें चम्बा जीले में देखने को मिलते हैं कांगडा, तो कांगडा में जासे महराना परताव सागर बन्ने जी ब्यारन, दोलादार बन्ने जी ब्यारन, मंडी, तो मंडी में जासे बांदली बन्ने जी ब्यारन, नर्गू बन्ने जी ब्यारन, शिकारी देवी बन्ने जी ब्यारन, किनोर, तो किनोर के जासे रक्षम चित बन्ने जी ब्यारन, रूपी बाबा, लिपा सरंग, चलिए अगले क्वेशन पर, तोटी फोर पर, मार्च उनिस्सो कुंजा और फर्वरी, उनिस्सो बुंजा के मध्य, हिमाचर पदेश के मुखे अज़िट कौन थी, तो दोस्तों, यहाँ पुशा गयां की मार्च उनिस्सो कुंजा से लेकर फर्वरी उनिस्सो बुंजा तक, तो इसका जो रैट एंसर होगा, भगवान साई, ओप्शन डी, एंसी मेता नहीं होगा, हिमाचर पदेश, लोक सेवा, अयोका गठन की सवर्ष हुआ था, तो एचपी पाबलिक सर्विस कमिशन, तो इसका जो गठन हुआ था उनिस्सो कतर में, हिमाचर पदेश का सबसे बड़ा जीला, कशेतर फर उनिसार, तो कौन होगा, लोल्स पीती, 13,850, बर किलो मेटर, और सबसे शोटा कौन है, हमीरपूर, और दोस्तों कमेंट करके बताना, हमीरपूर का जो बर किलो मेटर कितना है, नूरपूर का ओड़ नेम, तो क्या होगा, दमेरी, हंड्यूर किसका है, नालगड का, और कहलूर, बिल्यासपूर का, और बानेद किसका है, कमेंट करके जुरूर बताना, लॉड मियो ने किस बर्च, शिम्बला की यातरा की थी, तो बात करते हैं, लॉड मियो की, तो इन्हों ने शिम्बला की यातरा की थी, ठारा सो कस्तर में, चड़िए कोशन नमबार 52 पर, तो यह कोशन है रीजनिंग का, इसका माव अपको अंसर बता देता हूँ, आप्शन बी, कोशन नमबार 53, तो इसका जो रैट अंसर होगा, आप्शन बी, जिस प्रकार मौम स्वंधित हैं ग्रीज से, उसी प्रकार दूर्श्वंधित हैं दैं से, आप्शन सी, बीस परवरी 1990 में को शनिवार था, तो 30 दिसंबर 1997 को सबता का कोण सा दिन होगा, मंगलवार, पादव के किस बाग से हल्दी प्रावत की जाती हैं, तो पादव के किस बाग से, तो ये प्रावत की जाती हैं तने से, आप्शन ए, निमन मैंसे किसे, फीता क्रमी होने की अधिक स्वावना है, फीता क्रमी होने की, तो इसका जो राइट एंसर होगा, सुर मास्क बक्षी, आप्शन D, आयोडीन, युक्त नम्क क्या होता है, तो आयोडीन युक्त नम्क में, तो ये होता है, पोटेश्यम आयोटेट, आप्शन D, कैलिवियन, किसके मापन के लिए उप्योग होता है, तो ये होता है, टेम्परेच्चर के लिए, आपमान के लिए, नीमन मैंसे किस, कुशान राजा ने सपूर्ण, बिश्व का बगवान का खिताब दार्न किया है, तो किसने दार्न किया है, कड़ पी सेस्टू ने, आउशन B, दियस पह, सियस पह, विवस्ता किसके द्वारा लाई गई थी, तो ये लाई गई थी आकवर के द्वारा, आउशन A, मराठा राजे संग की अंतिन, हार निम के समय में हुई थी, तो जो मराठा राजे संग की हार, तो ये हुई थी, आईसिटन के समय, आउशन C, अकवर द्वार के महान संगीगत तान से न स्वन्दी थे, तो जो तान से न से स्वन्दी थे, दिल्ली से, सोरी गवालर से, आउशन C, निमन मैसे की से बारतिय पुना जागरन का जन्म कहा जाता है, तो बार्तिय पुना जागरन का जनक तो ये कहा जाता है राजा रामोन राय को ओप्शन D बुदान अंदियोलन की शुरुवाद किस न की थी? तो इसकी जो शुरुवाद की थी बिनोवा बावेने ओप्शन C राज्य बिदान सवा के खरस्यों को कितने बर्ष के लिए चुना जाता है तो ये चुना जाता है पांच बर्ष के लिए ओप्शन B कौशन No. 67 इसमें ये पूशा गया कि उचन्याले मैं नेदिशों की संक्या कौन इदार्थ करता है तो ये करता है राश्टी पती ओप्शन B चलिए अगले कौशन पर कल्यान राज्य का उदेश्य क्या होता है बैरफे स्टेट तो क्या होता है प्रजयतांतरिक समाजबाद ओप्शन D कौशन No. Next अदुनिक अर्षबस्तक क्या है Modern Economy तो क्या है Open Economy ओप्शन A Qशन No. 70 Under the Lead Bank Scheme A Bank was expected to adopt A तो इसका जो राट अंसर होगा Option C District चलिए आगले Qशन पर 71 पर दुरूब तारा किस तारा मंडल का हिस्सा है तो दुरूब तारा तो ये हिस्सा है लिटल डिपर का Option D नीमिन मैं से कौन सा एक Qशन कट्रबंदी चकरवाद का उधारन नहीं है टोर्नेडो Option A किरगिज रहते है तो ये कहां पर रहते है पशिमदेशियमे Option C Qशन No. 74 नीमिन मैं से कौन सी एक रोपन फसल नहीं है रोपन फसल Option C गन्ना बारत का राज जाहर वर्ष केवल तीन ये चार महिने सुका मौसम रहता है तो तीन ये चार महिने तो ये हमें देखने को मिलता है केरल में Option D तो एकला कोशन है 76 अटोनियम डिस्क्रिपेंसी तो क्या होते हैं डिस्क्रिपेंसी तो ये होते हैं असमानता डिपरेंट तो इसका जो आंसर होगा कनसिटेंसी मिलान Option C Question No. 77 One-Word Substitution Language difficult to understand Because of word From तो इसका जो रेट अंसर होगा Option B He does not know How to look A word in the dictionary तो इसका रेट अंसर क्या होगा Option B Question No. 79 आपको बताने Correct word तो इसका जो रेट अंसर होगा Option C Question No. 80 श्रमदान में समास ताथ पूर्ष Option C गरंत का वह वचन तो इसमें आपको बताने गरंत का वह वचन तो क्या होगा गरंतों Option B दरवार में प्रत्य बार Option D Question No. 83 गंगा का प्रेवाच्ची सुर्शरी Option A तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शिर कर देना और चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करना मिलते हैं किसे और वीडियो में जाय हिंद जाय हिमा चल किसे अगर देना